Hello friends, myself Dr Sushila Saini, gynaecologist and obstetrician, director JaipurDoorbeen Hospital, एक बार फिर से आपके सामने हाजिर हैं इस नई वीडियो में नई जानकारी के साथ। फ्रेंड्स, आज हम बात करने जा रहे हैं यूरिन लीकेज के बारे में। कई महिलाओं में कॉमनली ये समस्या देखी जाती है कि कुछ खांसने से, छींकने से या कोई भारी वज़न उठाने से थोड़ा सा यूरिन लीक हो जाता है, जो कि उनके लिए बहुत डिस्ट्रेस का कारण होता है। कई बार कपड़े भी ख़राब हो जाते हैं, कई बार सोशली अनएक्सेप्टेबल भी होता है। तो इस डर के कारण कई बार लेडीज़ सोशली होना बंद कर देती हैं, रूम में बंद हो जाती हैं, घर से बाहर नहीं निकलती हैं। लेकिन फ्रेंड्स, ये इतनी बड़ी समस्या नहीं है कि जितनी कि इसको देखा जा रहा है। यानी कि अगर इनकॉन्टिनेंस है, यूरिन लीकेज है, तो एक मेडिकल समस्या है, डेफिनेटली इसका इलाज भी है। तो आज हम इस वीडियो में इसी के बारे में बात करने जा रहे हैं। अगर ऐसी कोई समस्या है तो इस वीडियो में आखिर तक ज़रूर हमारे साथ बने रहें। जब भी आपको खांसी आती है, छींक आती है या कोई कब्जी के कारण आप ज़ोर लगा रहे हैं, तो अगर आपका यूरिन लीकेज होता है तो उसे स्ट्रेस इनकॉन्टिनेंस के नाम से जानते हैं, यानी कि इसको S U I, S U I यानी स्ट्रेस Urinary Incontinence कहते हैं। ये एक तरीके से अगर हिंदी में बात करें तो यूँ कह सकते हैं कि आपकी इच्छा के विरुद्ध इनकॉन्टिनेंस मतलब, अ, लीकेज है, यूरिन निकल रहा है बट आपका उस पर कंट्रोल नहीं हो रहा है। ये बीमारी कई प्रकार की हो सकती है, जिसमें मोस्ट कॉमन स्ट्रेस इनकॉन्टिनेंस है। इसके अलावा अर्ज इनकॉन्टिनेंस हो सकता है या मिक्स इनकॉन्टिनेंस हो सकता है, ओवर एक्टिव ब्लैडर हो सकता है। तो ये कुछ टाइप्स है जो मेडिकली रिटर्न है, but most common stress incontinence है। इसके प्रमुख कारण क्या-क्या हो सकते हैं, ये क्यों होता है? जनरली नॉर्मल डिलीवरी के बाद ऐसा देखा जाता है, क्योंकि जब भी नॉर्मल डिलीवरी होती है तो नीचे का जो पेल्विक फ्लोर है, जो, अ, बच्चेदानी का रास्ता और उसके आसपास का जो टिश्यू है वो कमज़ोर हो जाता है, जिसकी वजह से यूरिन लीकेज की समस्या बढ़ जाती है। किसी किसी लेडीज़ में यूरिन लीकेज के साथ में, अ, गैस का लीकेज भी कॉमन होता है। कई बार, अ, जो लेट्रिन की थैली का स्फिंक्टर होता है, जो वाल्व होता है, वो भी ख़राब हो जाता है, तो उसकी वजह से उधर से भी लीकेज होने लगता है। तो एक एसोसिएटेड प्रॉब्लम हो सकती है, बट मेनली, अ, नॉर्मल डिलीवरीज़ के बाद ये समस्या देखने को मिलती है। या फिर बहुत ही ओबीज़ लेडीज़ हैं जिससे वज़न के कारण कोई समस्या क्रिएट हो रही है, या जो स्मोकर्स हैं, जो, अ, सिगरेट पीती हैं, उनके भी टिश्यू कमज़ोर हो जाते हैं, तो उन लेडीज़ में भी ये प्रॉब्लम हो सकती है। इसके अलावा कोई बहुत ज़्यादा वज़न उठाती हो लेडी या फिर बहुत ज़्यादा कब्ज़ी रहती हो, तो बार-बार पेट पर जोर लगाने के कारण भी ली-, यूरिनरी लीकेज की समस्या हो सकती है। तो ये चार पांच प्रमुख कारण हैं जिसकी वजह से स्ट्रेस इनकॉन्टिनेंस हो सकता है। अब अगर आपको ये बहुत ज़्यादा मात्रा में है, यानी कि हल्की सी खांसी और छींक आने के साथ ही यूरिन लीकेज होता है, तो ये आपके लिए बड़ी समस्या हो सकती है। तो आखिर इसका इलाज क्या है?
इसके इलाज के लिए जब भी आपको इस तरीके की कोई समस्या हो तो आप अपने डॉक्टर से संपर्क ज़रूर कीजिए। डॉक्टर आपकी समस्या को इवेल्युएट करेंगे और एक सोनोग्राफी होती है जो कि पेट के ऊपर से ही होती है। जनरली तो हम लोग ट्रांसवेजाइनल सोनोग्राफी बोलते हैं, लेकिन ये वाली सोनोग्राफी पेट के ऊपर से पेल्विक सोनोग्राफी होती है। इसमें किडनी को और ब्लैडर को दोनों को असेसमेंट किया जाता है और यूरिन पास करने से पहले और यूरिन पास करने के बाद में दोनों बार ब्लैडर के अंदर यानी कि पेशाब की थैली के अंदर कितना यूरिन रह गया, पोस्ट वॉइडल रेजिडुअल यूरिन भी बोलते हैं, तो उसका असेसमेंट किया जाता है। फिर उसके बाद ये असेसमेंट किया जाता है कि खांसी के साथ आपको लीकेज है या नहीं है, तो आपको पेशाब होल्ड करने के लिए बोला जाता है और फिर टेबल पर लिटाकर असेसमेंट किया जाता है कि खांसने के साथ यूरिन लीकेज हो रहा है या नहीं हो रहा है। इसको स्ट्रेस टेस्ट बोला जाता है। फिर उसी के साथ में इसको नीचे से एग्जामिन और किया जाता है और ये भी देखा जाता है कि कुछ सपोर्ट देने से यूरिन लीकेज रुकता है या नहीं रुकता है, तो इसको बोनीस टेस्ट के नाम से जानते हैं। तो ऐसे तीन चार टेस्ट होते हैं जो डॉक्टर आपके करते हैं और इसका डायग्नोसिस कंफर्म करते हैं कि हाँ आपको एस यू आई है। अगर आपके डॉक्टर ने आपको बोला है कि आपको एस यू आई है तो that means कि है। तो अब उसके आगे आपको उसके इलाज में क्या-क्या करवाना होगा, क्या-क्या पॉसिबिलिटीज़ हैं इलाज की, तो उसमें आपको मेडिकल ट्रीटमेंट हो सकता है या सर्जिकल ट्रीटमेंट हो सकता है। मेडिकल ट्रीटमेंट में तो एक आध गोलियाँ आती है, जैसे डुलोक्सेटीन आती है जो कि हम इसमें दे सकते हैं, बट ये इतनी ज़्यादा इफ़ेक्टिव नहीं होती है। लेकिन इसके लिए नॉर्मल एक तो लाइफस्टाइल प्रॉब्लम्स जैसे अगर है आपको, जैसे कि अगर आपको ओबेसिटी है यानी मोटापा है, तो थोड़ा सा अगर आप वज़न कम करेंगी तो हो सकता है कि आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाए। इसके अलावा अगर आप अल्कोहल और सिगरेट लेती हैं तो डेफिनेटली आप उन्हें बंद करना पड़ेगा, क्योंकि जैसे आप इनको बंद करेंगे तो आपकी खांसी कम हो जाएगी और आपका जो टिश्यू कमज़ोर है वो स्ट्रांग होना शुरू होगा, तो इनको बंद करने से काफ़ी फ़र्क पड़ जाएगा। इसके अलावा अगर आपका टिश्यू कमज़ोर है तो इसमें एक तरह की एक्सरसाइज बताई जाती है जिन्हें कैलीज एक्सरसाइज के नाम से जानते हैं। कैलीज एक्सरसाइज में आप दिन भर में चार या पाँच बार एटलीस्ट इन्हें करनी होती है। तो जब भी आप यूरिन जाने के लिए बैठती हैं तब आप ये कर सकती हैं, या बेड पर लेट कर भी आप इसे कर सकती हैं। जब भी आप लेटती हैं तो पैर मोड़कर आप जब भी नीचे का जो टॉयलेट का रास्ता है उसको आप जब भी इसे सिक्वीज़ करेंगे यानी सिकोड़ेंगी, और जब तक सिकोड़ के रखें जब तक ये ऑटोमेटिकली लूज़ ना हो जाए, ऐसा एक बार में कम से कम चार या पाँच बार करें और दिन भर में ये प्रक्रिया चार या पाँच बार दोहराएँ, जिससे कि नीचे का जो पेल्विक फ्लोर है उसको स्ट्रेंथन किया जाए, उसको मजबूत बनाया जा सके और जो नीचे की मसल्स कमज़ोर हो गई हैं उन्हें वापस से स्ट्रॉन्गर बनाया जा सके, ताकि जो यूरिन लीकेज की समस्या है वो आपकी काफ़ी हद तक कम हो सके। अब यदि लाइफस्टाइल प्रॉब्लम्स के कारण अगर ये प्रॉब्लम होगी तो डेफिनेटली ये मेज़र से आपकी ठीक हो जाएगी, बट अगर ये सीवियर है, प्रॉब्लम ज़्यादा है जो कि एक्सरसाइज से या खाना पीना ठीक करने से नहीं हो पा रही है, तो फिर उसके लिए मेडिसिन या सर्जरी का ही सहारा लेना पड़ेगा। लेकिन काफ़ी हद तक मेडिसिन से कंट्रोल हो सकती है, बट इसका जो फाइनल इलाज है वो डेफिनेटली सर्जरी ही है। सर्जरी के अंदर ऑपरेशन किया जाता है जिसमें कि तीन तरह की सर्जरी पॉसिबल है। जैसे टिश्यू कमज़ोर हो गया है तो उसमें एक तरह की जाली लगाई जाती है जिसको कि मैश बोला जाता है, और मैश बच्चेदानी के रास्ते से वजाइना से अप्लाई की जा सकती है या पेट के अंदर से अप्लाई की जा सकती है। जो वजाइना से की जाती है उसको टी ओ टी के नाम से जानते हैं या टी वी टी। दो तरह के, के प्रोसीजर्स होते हैं, टी ओ टी करवा सकते हैं, टी वी टी करवा सकते हैं। दूसरा प्रोसीजर होता है कि आ, इसमें कुछ ब्लैडर स्ट्रेंथनिंग के लिए इसके नीचे कैलिस स्टिच लग जाते हैं, यानी कि बच्चेदानी के रास्ते के अंदर की तरफ से आ, जो पेशाब की नली है जो कि कमज़ोर है उसके आसपास का टिश्यू उसको स्ट्रेंथन किया जाता है टाँका लगाकर, तो कैलिस सूचर लगाया जा सकता है। और अगर बहुत टाँके के साथ नहीं टिक रहा है तो अपन जाली लगा सकते हैं। और अगर नीचे से अगर अपने को ऑपरेशन नहीं करवाना तो तीसरा रास्ता अपने पास बच्चे पेट के अंदर से दूरबीन से ऑपरेशन करवाना होता है। जो दूरबीन से जो ऑपरेशन किया जाता है उसको कोल्पो सस्पेंशन कहा जाता है या बर्च कोल्पो सस्पेंशन भी बोला जाता है, जिसमें कि पेट के अंदर दूरबीन डालकर जो पेशाब की नली का रास्ता यानी यूरिथ्रा के आसपास का जो टिश्यू है उस पर टाँका लगाकर उसको अंदर थोड़ा सा लिफ्ट किया जाता है, ताकि जो ब्लैडर और जो यूरिथ्रा यानी कि पेशाब की थैली और जो यूरिथ्रा जो उसकी नली है जिसके थ्रू यूरिन पास होता है उसका जो वेल्व ख़राब हो गया है तो उसी को थोड़ा सपोर्ट कर कर ऊपर उठा लिया जाता है, जिससे कि ये प्रॉब्लम काफ़ी हद तक यानी कि 99 टू 100 परसेंट तक सही हो जाती है। मेडिसिन और सर्जरी के अलावा अगर आपका अगर आप जैसे सर्जरी के लिए फिट नहीं है, सर्जरी पॉसिबल नहीं है, तो ऐसा रिंग लाइक पैसरी जैसी चीज़ आती है जिसको वजाइनल पैसरी बोलते हैं, जो वजाइना के अंदर इंसर्ट करते हैं, तो उससे भी थोड़ा ब्लैडर को सपोर्ट मिलता है, तो काफ़ी हद तक प्रॉब्लम से सॉल्व हो सकती है, बट उसके अपने साइड इफ़ेक्ट हैं, इसलिए इसको जनरली रूटीनली रिकमेंड नहीं किया जाता है। तो इस तरीके से मेन फोकस तो अगर आपका अपनी लाइफस्टाइल सुधारने पर होना चाहिए। अगर आप लाइफस्टाइल सुधार लेते हैं, यानी कि अगर आप खान पीन ठीक कर लेते हैं, अगर आपका वज़न ज़्यादा है तो आप उसे कम कर लीजिए, स्मोकिंग अल्कोहल क्विट कर दीजिए, हेल्थी डाइट लीजिए, रोज़ घूमना फिरना शुरू कीजिए, काफ़ी सारा बहुत ज़्यादा पानी पीने की रिकमेंडेशन नहीं दी जाती है, जो कि इससे कि अगर यूरिन ज़्यादा आएगा, बट फिर भी ऐसा भी नहीं कह सकते कि आपको पानी नहीं पीना चाहिए। हाँ, घंटे भर में एक गिलास पानी आप पी सकते हैं, तो दिन भर में ढाई तीन लीटर पानी आप आराम से पी सकती हैं। चाय और कॉफ़ी का सेवन कम कर दीजिए, क्योंकि चाय और कॉफ़ी पीने से बहुत ज़्यादा यूरिन आता है, तो वो भी आपकी प्रॉब्लम बढ़ा सकता है। डाइट में आप फाइबर्स को शामिल कर लीजिए, ताकि आपको कॉन्स्टिपेशन की अगर समस्या होगी तो वो ठीक हो जाएगी। तो पानी पीने से और सलाद लेने से, हरी सब्जियां लेने से आपको मिनरल्स विटामिन्स मिलने के साथ आपका कॉन्स्टिपेशन भी ठीक हो जाएगा और आपकी मसल्स भी स्ट्रॉन्ग बनेंगी। खाना पीने के साथ ही अगर आप कीगल एक्सरसाइजेज रेगुलरली करते हैं, जो कि आपके पेल्विक फ्लोर को स्ट्रेंथन करेंगी, मजबूत बनाएंगी, तो काफ़ी हद तक आपको हेल्पफुल रहेगी।
और फिर भी अगर आपकी प्रॉब्लम नहीं सॉल्व होती तो डेफिनेटली आप लेप्रोस्कोपी या फिर नॉर्मल जो वजाइना के रास्ते से जो ऑपरेशंस बताए गए हैं वो भी आप ले सकती हैं। इस तरीके से आप अपने हेल्दी लाइफस्टाइल के साथ अपने आप को तंदुरुस्त रख सकती हैं और बीमारियों से दूर रख सकती हैं। और फिर भी अगर आपको कोई प्रॉब्लम्स है तो आप अपनी डॉक्टर की सलाह ज़रूर लीजिए। और मेरे वीडियो देखने के बाद में भी अगर आपको कोई क्वेरी है इस पूरे वीडियो में या इस इनकॉन्टिनेंस से यानी कि स्ट्रेस इनकॉन्टिनेंस से संबंधित आपको कोई समस्या है तो आप हमारे कमेंट बॉक्स में लिख के हमसे पूछ सकती हैं। मैं या मेरी टीम उसके जवाब ज़रूर देंगे। आपसे फिर मिलेंगे एक नए वीडियो में नई जानकारी के साथ। तब तक नमस्कार।